आयोधिया इतिहास रचने के बेहत करीब हैं दरसल जिस पत्थर से रामलला की मूर्ती का निर्मान हुआ है उस पत्थर को कृष्ण शिला भी कहा जाता है इस वज़े से भी रामलला की मूर्ती श्यामल है जिस पत्थर से रामलला की मूर्ती का निर्मान हुआ है उसमें कई गुण है ये पत्थर कई माइने में बेहत खास है रामलला की मूर्ती के निर्मान में इस पत्थर का उपयोग करने की पीछे एक बड़ी वज़े ये भी है कि जब रामलला का दूद से अभी शेक होगा तो दूद के गुण में पत्थर की वज़े से कोई बदलाव नहीं होगा उस दूद का उपयोग करने पर स्वास्त पर कोई गलत असर नहीं पड़ता है साथी ये हजार से भी अधिक सालों तक यूही रह सकता है यानि कि इसमें कोई बदलाव नहीं होगा इसके अलावा वाल मिकी रामायन में भगवान राम की स्वरूप को श्याम वर्न में ही वर्नेत किया गया है इसलिए ये भी एक वज़ो है कि रामलला की मूर्ती का रंग काला है साथी रामलला का श्यामल रूप में ही पूजन होता है श्री राम जन में भूमी तीट श्रेत्र के बहासचिव चमपत राय ने बताया है कि भगवान श्री राम लला की जो मूर्थी बनी है वो पात साल के बालक का स्वरूप है उन्होंने बताया है कि मूर्ती 51 इंच की है और रामलला की मूर्ती का निर्मान काले पत्थर से किया गया है रामलला की मूर्ती में भगवान की कई अवतारों को दर्शाया गया है रामलला राममंदिर के गर्भगरे में अपने आसन पर विराजमान हो गया है और अब बस इंतजार है 22 जन्वरी के प्रान प्रतिष्ठा का जब श्री राम विग्रा की प्रान प्रतिष्ठा होगी और फिर राम लला के भव्य दर्शन होगे अयोध्या तो आज बेकुंट है ऐसा लग रहा है देखने के बादि में कि मानोस्वयम तरेता योग है और देखें कई चमतकार भी हो रहे हैं और अलोकिक बस्तु है सारे देवता हम तो ऐसा मान रहे हैं कि सारे देवता बड़े बड़े सिद्ध मुनी रिसी मुनी अनेक रू बढ़ा गया यानि जो आखे लालाई थी तो आज तो यहां की स्थिती ऐसा हर व्यक्ति सोच रहा है कि हम सीधे त्रेताईगों में बैठे हुए है आज ही भगवान स्री राम का जन्म हो रहा है और भगवान स्री राम बिल्कुल महसूस किये जा सकते हैं जिसको बिल्कुल नहीं था ऐसे लोग भी यहां पर आई हुए है यानि महाराष्ट से देखें या अनियक स्टेटों से पैदल लोग चल करके आए हैं और इतने दिनों से मेनत करने के बाद में उनको देखने के बाद ऐसा लगता है कि बिल्कुल कोई ठकानी ही नहीं है यानि अपने आप में आप दुकांत हो जाता है और चेरे में मुश्कान आजाती है